हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम eighth chapter APPLICATION OF INTEGRALS शुरू करने जा रहे हैं। APPLICATION OF INTEGRAL शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं इसे, ठीक है, कि कैसा चैप्टर है ये। इसमें बच्चों आपको पाँच फिगर के बारे में बात कर, करके दिखाई जाएगी। एक पैराबोला, एक एलिप्स, सर्कल, ठीक है, और, और क्या है, ट्रायंगल, हल्का सा hyperbola and combination of figures, combination of figures, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर्स। तो कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर्स भाई, parabola, ellipse, circle, triangle, hyperbola, combination of figures, ये प-, छह हमें टॉपिक इसमें कवर करने हैं, ठीक है, और सारे के सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है। हम सबसे पहले आज पैराबोला के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? पैराबोला के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है भाई। जैसे ही पैराबोला पढ़ लेंगे फिर हमें क्लियरली ये पता चल जाएगा कि क्या पढ़ना है हमें, ठीक। तो सबसे पहले मैं आपको अगर पैराबोला के बारे में बताऊँ तो आप सिंपल सी एक बात जानिए भाई, पैराबोला की चार इक्वेशन है, ठीक है। पैराबोला की चार इक्वेशन है। क्या है चार इक्वेशन, ध्यान से सुनिएगा। पहला, अगर आप इसे देख रहे हैं ये वाला पैराबोला, तो आपने देखा कि ये एक्स एक्सिस पे बन रहा है। कौन से एक्सिस पे बन रहा है? एक्स एक्सिस पे। तो इसका मतलब ये है कि भाई इसकी जो इक्वेशन होगी वो वाई स्क्वायर से होगी। किससे होगी? वाई स्क्वायर से, और बनेगा फोर ए एक्स, ठीक है। अगर एक्स एक्सिस पे बना है तो y, y square four a x. ये इस तरफ था, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ था, इसलिए प्लस का फोर ए एक्स। अगर ये ऐसे बना होता, इधर कुछ ऐसे बना होता, तो इसकी इक्वेशन तब भी वही रहती वाई स्क्वायर, लेकिन अब हो जाता माइनस का फोर ए एक्स। क्यों? क्योंकि इस तरफ जब आएगा तो एक्स कैसा मिलेगा इसको? माइनस का मिलेगा, यानी एक्स जो मिलेगा वो कैसा मिलेगा? माइनस का मिलेगा। समझ में आ रही है बात? ठीक। फिर एक सेकंड अगला टाइप है पैराबोला का, अगला टाइप है कि जब पैराबोला ऐसा बना हो तो अब क्या है, वाई एक्सिस पे बना है तो इसलिए एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई। क्यों? क्योंकि इधर की तरफ जो वाई होता है वो पॉजिटिव होता है, इधर की तरफ वाई की वैल्यू क्या होती है? पॉजिटिव। अब इसी के पास एक और मिल जाएगा आपको, क्या ये, ये बन जाएगा, ठीक है। और जब ये बनेगा तो भाई ये क्या है, ये भी वाई एक्सिस से बना है तो बनेगा एक्स स्क्वायर बराबर माइनस का फोर ए वाई। क्यों? क्योंकि इधर की तरफ वाई जो मिलेगा आपको वो कैसा मिलेगा भाई, माइनस का मिलेगा वाई। वाई जो मिलेगा कैसा मिलेगा, माइनस का। तो ये चार पैराबोला की इक्वेशन है, ठीक है। और ये चारों पैराबोला आप नोट कीजिए, फिर मैं इसके आगे की कहानी शुरू करता हूं कि आखिरकार पैराबोला में क्या-क्या क्वेश्चंस और बन सकते हैं, ठीक है। पहले इसकी इक्वेशन नोट कीजिए, आप वीडियो पॉज करके नोट कीजिए, ठीक है। चलो ठीक है, चलिए अब कुछ जरूरी बातें। पैराबोला जान लिया ना आपने, अब मैं पहले पैराबोला <coughs> से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन कराता हूं आपको। क्वेश्चन करना कैसे है, क्या करना है, सब बताता हूं, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन उठा लो जी। फर्स्ट क्वेश्चन 8.1 का फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है find the area of region bounded by the curve y square is equal to x and the line x is equal to 1 comma x is equal to 4 and the x axis in the first quadrant. ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनेंगे, इधर ध्यान से सुनेंगे क्या है भाई, y square is equal to x, x line बराबर क्या है, x is equal to 1 और ये भाई पैराबोला दिया हुआ है, the given curve is, the given curve is, आपको जो पैराबोला दिया हुआ है y square is equal to x दिया हुआ है, तो इसका मतलब क्या है कि y के ऊपर स्क्वायर है तो x axis पे पैराबोला बना होगा, ठीक है। And the given lines are, at the given lines are x बराबर 1 एंड x बराबर 4, ये लाइन दी हुई है। तो इसका मतलब जो पैराबोला होगा, पहली बात तो पैराबोला कुछ इस टाइप का बनेगा, ये हो गया पैराबोला, ठीक है। अब पैराबोला की इक्वेशन क्या है, y square is equal to x, और y square क्यों, क्योंकि x axis पे बना हुआ है, ठीक है भाई। अच्छा, अब x एक लाइन जा रही है x is equal to 1 से, तो भाई जरूर ये x 1 रहा होगा, ये पॉइंट कट गया 1 0। अगली लाइन जा रही है 4 से, तो ये 2 रहा होगा, ये 3 रहा होगा, ये 4 रहा होगा। तो भाई मान लीजिए अगली लाइन यहाँ ऐसे कट गई, ये x यानी कि ये रहा होगा 4 0, क्या बनेगा ये 4 0। तो कह रहा भाई इसमें क्वेश्चन में कहा तो बताइए कि जो एरिया बाउंड हुआ है, जो एरिया बंधा है, ठीक है भाई, वो क्या है और वो कितना है, एरिया बताइए, ठीक है जी।
नाम दो इसको, A B C D E F, ठीक है। अब सीधी सी बात है, आपको पता है पैराबोला का दोनों हिस्सा बराबर होता है, यानी अगर मैं इसका एरिया निकाल के डबल कर दूं तो ये आ जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, ध्यान से सुनेंगे भाई। देखो ऐसी सिचुएशन में कुछ नहीं, हमें एक स्ट्रिप खींचनी है, एक ऐसे स्ट्रिप खींचनी है, और जब आप स्ट्रिप खींच रहे हो, ये स्ट्रिप क्या हेल्प करती है, जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेगा आपको अपने आप पता चल जाएगा कि क्या हेल्प कर रही है। फिलहाल हमने जैसे स्ट्रिप खींचा तो अब ये देखो, क्या स्ट्रिप इन दोनों लाइन को टच कर रही है? नहीं। क्या किसी को टच कर रही है? हाँ कर रही है। किसको कर रही है? कर्व को, जिस कर्व को हमें दिया गया है उसको कर रही है। इसके अलावा अगर किसी और फिगर को अगर ये टच करती तो हम इसके ऊपर काम करते, लेकिन ये सिर्फ भैया कर्व के सिवा और किसी को टच नहीं कर रही है। मैं आपको दिखाऊंगा कि ऐसे भी क्वेश्चंस आएंगे जिसमें कर्व के अलावा किसी और को भी टच करेगा स्ट्रिप। तो जब स्ट्रिप किसी और को टच करेगा कर्व के अलावा तब क्या करते हैं, तब हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल मैं आपको वही क्वेश्चन करवाऊंगा जिसमें सिर्फ कर्व को टच कर रही है, ठीक है। तो देखो ये टच कर रहा है कर्व को, तो जब कर्व को टच कर रहा है तो अब क्या करेंगे, यहां पे हम इंटीग्रेशन करेंगे, एरिया निकालेंगे। Area, area of region bounded by curve, तो भाई क्या है, यानी क्या इसका बनेगा A B C D E F A. भाई मुझे जो एरिया निकालना हो किसका निकालना है, A B C D E F A, मतलब इस पूरे का एरिया निकालना है। तो कैसे निकालूंगा, दो गुने में एरिया किसका, एरिया किसका, A B A D E F A, यानी अगर मैं इसका एरिया डबल कर दूं तो दोनों का निकल जाएगा कि नहीं, ऑब्वियस सी बात है। तो A D E F A का एरिया निकाल के डबल कर देंगे, तो लो जी डबल कर देंगे। हाँ जी, लिमिट कहां से कहां तक चल रही है, एक से लेके चार तक, जो एक्स एक्सिस चल रहा है एक से लेके चार तक। अब ध्यान रखना बच्चों, अब ध्यान रखना क्या बताने जा रहा हूं मैं। ये जो स्ट्रिप बनती है ना बच्चों, ये दो तरह की बनती है, एक बनती है वर्टिकल, एक बनती है हॉरिजॉन्टल। ध्यान से सुनना, अगर आपकी स्ट्रिप हॉरिजॉन्टल है, यानी आप हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप बना रहे हैं, तो आप y की वैल्यू पुट करेंगे और x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे। ध्यान से सुनना मैंने क्या कहा है, अगर आपकी स्ट्रिप हॉरिजॉन्टल है तो y के रिस्पेक्ट में काम करेंगे, सॉरी y की वैल्यू पुट करेंगे, वैल्यू ऑफ y लेंगे और काम x के रिस्पेक्ट में करेंगे। लेकिन अगर आपकी स्ट्रिप वर्टिकल है, क्या है वर्टिकल, तो आप वैल्यू x की लेंगे और इंटीग्रेशन y के रिस्पेक्ट में करेंगे। इंटीग्रेशन किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, y के रिस्पेक्ट में। तो ध्यान रखना। तो अभी आपने जो भाई स्ट्रिप ली है वो कैसी ली है भाई, ठीक है, ओहो सॉरी उल्टा लिख दिया। अगर आपने स्ट्रिप ली है वर्टिकल तो ये, और भाई स्ट्रिप ली है हॉरिजॉन्टल, सॉरी उल्टा लिख दिया। अगर स्ट्रिप वर्टिकल है तो y की वैल्यू पुट करो और x के रिस्पेक्ट में काम करो, और अगर स्ट्रिप हॉरिजॉन्टल ली है तो x की वैल्यू पुट करो और y के रिस्पेक्ट में काम करो। तो आपने भैया स्ट्रिप कैसी ली है, वर्टिकल। वर्टिकल ली है तो y की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, कहां से पुट करनी पड़ेगी, यहां से, ठीक है। तो निकाल लो इसको, इसको निकाल लो यहां से। तो भाई आपका यहीं पे लिख देता हूं, y बराबर क्या आ जाएगा, स्क्वायर वहां लोगे अंडर रूट x, तो यानी आप यहाँ पे y की वैल्यू रखोगे और रिस्पेक्ट किसकी चलेगी, x की। तो एक से चार, y की वैल्यू क्या निकाली, root x d x. Root x का इंटीग्रेशन क्या होता है, हाँ भाई वन बाय टू का, तो यानी three by two upon three by two, एक से लेके चार तक। हाँ भाई पलट के बाहर कर दो, two two by three, x के बाद three by two integration one से लेके फोर तक, टू टू जा फोर बाय थ्री, हाँ भाई फोर की power three by two minus one की power three by two, four by three, two के स्क्वायर का three by two minus one का तो कोई भी पावर वही रहेगा, टू से टू कट गया, फोर बाय थ्री, टू का cube eight minus one, four by three, eight में से वन गया सेवन, आंसर आ गया twenty eight by three square units. तो भाई इन सबका एरिया मिला के कितना आ गया, twenty eight by three square units. तो इस तरीके से ये बेसिक सा क्वेश्चन आपके सामने करवाया गया है। तो फटाफट नोट कीजिए, फिर एक और करवाता हूं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, सेम है सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल क्या है, सेम, ठीक है। अब देखो थर्ड क्वेश्चन, वैसे थर्ड भी सेम है लेकिन मैं करा रहा हूं क्योंकि इसका ग्राफ मतलब कर्व थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो ये नोट कर लिया होगा। अब देखो थर्ड, सेकंड आपको खुद करना भाई, ठीक है, सेकंड आपको खुद करना है, सेम क्वेश्चन है यही डिट्टो, बस थोड़ा सा कर्व अलग है। कर्व अलग मतलब क्या कि इक्वेशन अलग है। ये तो उतार ली होगी स्ट्रिप वर्टिकल, तो चलो ये अभी छोड़ देता हूं, समझा दूंगा इसी में, ठीक है। क्वेश्चन देखो थर्ड, थर्ड ये भी क्वेश्चन पैराबोला का है। कह रहा find the area of region bounded by the curve, यानी the given curve is x square is equal to four y, ये दिया हुआ भाई, ठीक है। एंड द लाइंस आर, हाँ भाई लाइन क्या दी हुई है, y बराबर टू, y बराबर फोर, ये लाइन दिया हुआ है। तो अब देख लो भैया, x के ऊपर स्क्वायर है तो इसका मतलब पैराबोला किस पे बना होगा, x पे, y पे बना होगा, और ऊपर से प्लस में है तो ऊपर की तरफ, अगर नेगेटिव होता तो किधर बनता, नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये तो बन गया पैराबोला, एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, ठीक। एक लाइन जारी होगी y to से, एक लाइन जा रही है y to से, तो y जीरो ये रहा, वन ये रहा, टू ये रहा होगा, यानी वन ये रहा होगा, टू ये रहा होगा, तो ये बन गया आपका पॉइंट जीरो टू। अगला y फोर, थ्री ये रहे, ये रहेगा, फोर ये रहेगा, तो ये बन गया फोर जीरो फोर। नाम देना जरा, A B C D E F, ये हो गया। अब क्या करना भाई, ऐसे सिचुएशन में क्या करना है? हाँ जी, अब जब मुझे दिख रहा है कि भाई मैं सिर्फ कर्व को टच करना चाहता हूं, क्योंकि इसको टच करूंगा तो दोनों लाइन इंक्लूड होगी, कोई फायदा है नहीं। तो अगर मैं स्ट्रिप ये वाली बनाता हूं, अगर मैं स्ट्रिप ये वाली बनाता हूं तो देखो मैंने कैसी स्ट्रिप बना दी, हॉरिजॉन्टल, ठीक है, बात खत्म। मुझे एरिया चाहिए किसका, एरिया चाहिए मुझे A B C D E F A का। तो मैं क्या करूं, ट्वाइस एरिया निकाल लूंगा A B E F A का और ट्वाइस एरिया। हाँ जी, तो क्या है भाई, अब देखो, अब हमने स्ट्रिप, तो लिमिट कहां से कहां पुट होगी, दो से लेके चार तक, क्योंकि हॉरिजॉन्टल है इसलिए ये वाला लिया हमने। अच्छा अगला भाई हॉरिजॉन्टल लिया है तो हॉरिजॉन्टल में वैल्यू किसकी पुट होगी, एक्स की, ठीक है, और रिस्पेक्ट किसकी चलेगी, वाई की। दो से चार, एक्स की वैल्यू निकाल लो यहां से, under root four y, under root four y. हाँ जी, अब क्या होगा, दो, दो से चार, अंडर रूट फोर बाहर निकल के टू हो जाएगा, अंडर रूट वाई रह जाएगा डी वाई। टू बाहर कर दोगे, टू टू जा four, two four under root y d y, integration कर दोगे, बात खत्म, वाई की power three by two, three by two, two two four, three by two पलट के बाहर, वाई की value three by two, two two four, integration करो एट बाई थ्री, लिमिट लगाओ four three by two minus two three by two, eight by three, two की square three by two minus two की थ्री बाई टू, टू से टू कट गया, एट बाई थ्री, टू का क्यूब आठ माइनस दो की बार तीन बटा दो, आगे सॉल्व कर नहीं सकते तो इतने स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है, करो इसे, नकली सा क्वेश्चन है यार।
एक मिनट बच्चों, ठीक है, ये नोट करो, इसको करवाता हूं फिर मैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे। फर्स्ट कर लिया, सेकंड मैंने आपको दिया है, थर्ड मैंने करवाया है, उसके बाद बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद एट्थ करना है आपको। कौन सा करना है? एट्थ। नाइन्थ मैं कराऊंगा, टेंथ मैं करा रहा हूं, ठीक है। और मेरे टेंथ कराने के बाद आप इलेवेंथ करेंगे, नहीं इलेवेंथ भी आप खुद करेंगे, ठीक है। मैं टेंथ करा रहा हूं और टेंथ क्वेश्चन पे लिख लेंगे very very important question. Tenth question पे लिख लेंगे आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद आप पैराबोला का लगभग लगभग सेवेंटी परसेंट पार्ट खत्म कर चुके होंगे, ठीक है। और इसके सेम टाइप के क्वेश्चन आपको घर से करके लाने हैं फिर, और करके लाने हैं कहीं भाई, हाँ टाइम पास कर लो, ठीक है, सही बच्चे करके लाएंगे। चलो क्वेश्चन नंबर टेन, भाई बहुत बेहतरीन क्वेश्चनों में से एक है, बहुत बेहतरीन, ठीक है। देखो, find the area bound by the curve x square is equal to four y and the line x is equal to four y minus two, ये दिया हुआ है हमें। ध्यान से सुनना, हाँ जी ध्यान से सुनना भाई। हम्म, सबसे पहले the given equation of curve is, क्या दिया हुआ है? X square is equal to four y, x square is equal to four y, ये आपको दी गई है इक्वेशन, ठीक है। अच्छा अब भाई x square is equal to four y दी गई है तो इसका मतलब पैराबोला किस पे बनेगा? वाई पे। And the, and the equation of line is, क्या दे रखी है? X is equal to four y minus two, ये दे रखा भाई। ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले ये देखो आपको पैराबोला क्या दिया हुआ है भाई, पैराबोला दिया हुआ है x square is equal to four y. Now तो एक्स स्क्वायर दिया हुआ है तो इसका मतलब भाई वो इस पे बनेगा पैराबोला, पैराबोला आ गया x square is equal to four y. लेकिन अब ये समझ में नहीं आ रहा कि ये लाइन की इक्वेशन दे तो दी, लेकिन लाइन गुजारू कहां से भाई? लाइन भी तो मेरे को पता चलना चाहिए ना कि लाइन कहां से पास होएगी, या जबरदस्ती कहीं से भी लाइन खींच दूं, एक लाइन यहां खींच दूं या एक लाइन यहां। ये अब कोई बच्चा कहता सर ऐसे खींच दो, अरे ऐसे खींच दूं, चल भाई ये तो तू कह रहा है, मैं कह यहां से कर दूं तो कोई बच्चा ऐसे कर दे तो भाई, तो सबके अपने अपने चॉइस है। तो भैया चॉइस से काम नहीं चलता, ये मैथमेटिक्स है, यहाँ पे लॉजिक चलता पूरा फैक्ट के साथ, ठीक है भाई। ये कंसेप्ट पूरे क्लियर होंगे तभी जाके बात बनाएगा। तो चलो अब शुरू करते हैं यहाँ पे। तो एक काम करता हूं ना मैं, ठीक है भाई, मैं यहां से एक काम करता हूं, मैं फोर वाई की वैल्यू रख लेता हूं। मैं करता हूं टेक इक्वेशन, इसको फर्स्ट मानना, इसको सेकंड मानना। टेक इक्वेशन सेकंड, सेकंड उठा लो, x is equal to four y minus two x. भैया फोर वाई किसके बराबर है, एक्स स्क्वायर के, ये रख लो यहाँ पे, लिख दो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। अब ये प्लस का x वहां जाएगा zero, x square minus x minus two. भाई फैक्टर बना दोगे, बनाओगे कि नहीं बनाओगे फैक्टर? एक्स स्क्वायर, हाँ भाई फैक्टर जब बनाओगे तो क्या बनेगा, माइनस का टू एक्स प्लस का एक्स माइनस टू बराबर zero, x common x minus two plus one common x minus two बराबर zero, x minus two x plus one बराबर जीरो, एक्स माइनस टू को जीरो के बराबर, एक्स प्लस वन को जीरो के बराबर, माइनस टू प्लस हो गया, प्लस वन माइनस हो गया। लो जी, तो x की दो वैल्यू आ गई, माइनस वन और टू। अब मेरे को पॉइंट मिल जाएगा आराम से। अब मुझे क्या मिल जाएगा, पॉइंट मिल जाएगा आराम से। अब इसको कहीं भी पुट कर दो, फर्स्ट में सेकंड में, जहां मन करे वहां पुट कर दो। तो पुट x बराबर टू इन इक्वेशन, मान लो मैं सेकंड में पुट कर देता हूं, x बराबर फोर वाई माइनस टू, तो ये कितना है two four y minus two, इधर आके माइनस टू, इधर आके क्या हो जाएगा प्लस, तो फोर वाई, फोर से फोर कट गया वन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई वन। यानी अगर x में टू लेता हूं तो y वन आएगा। अब पुट करो, पुट x बराबर माइनस वन इन इक्वेशन सेकंड, तो x बराबर फोर वाई माइनस टू, भाई x कितना है, x है आपका minus one, four y minus two, minus two इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का टू, फोर वाई, तो ये वन बराबर फोर वाई, फोर नीचे आ जाएगा, तो ये आ गया y बराबर, y बराबर वन बाय फोर, y बराबर वन बाय फोर। तो यानी हमारे पास जो पॉइंट आए बच्चों वो आए, एक तो आया टू और वन, तो टू और वन आपको कहां मिल सकता है भाई, x का टू, एक और दो, ये हो गया टू, और y का वन, y का वन लगभग लगभग मान के चलो यहाँ, ये, ये भी ज्यादा ले लिया मैंने, अब यहां मान के चलो, तो ये रहा, ये आ गया तुम्हारा पॉइंट, ये आ गया तुम्हारा पॉइंट टू और वन। अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट है भाई तुम्हारा माइनस वन और वन बाय फोर, तो माइनस वन वन यहां हो सकता है और वन बाय फोर यहां हो सकता है। तो भाई ये पॉइंट तुम्हारा क्या आ गया, ये पॉइंट आ गया तुम्हारा माइनस वन और वन बाय फोर। अब यहां से लाइन गुजार दो, यहां से लाइन गुजार दो ऐसे, ठीक है। एक काम करते हैं बच्चों, ऐसे ना आपको दिखेगा नहीं, मैं इसको ना थोड़ा सा बड़ा करके जूम करके लेता हूं, ठीक है। तो आप ये मत सोचना कि ऐसे कैसे हो गया, जब आप ग्राफ पेपर पर प्लॉट करोगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट प्लॉट होगा, ठीक है। तो मैं मान के चलता हूं कि दो ना यहां पर है, दो यहां पर है, एक्स का टू यहां पर है और वन यहां पर है, ये मैं मान के चलता हूं अपनी तरफ से। पॉइंट तो मेरे को मिल ही गया है, बस ग्राफ पे प्लॉट करना है। तो ये आपका पॉइंट आ गया भैया क्या, टू और वन। और इस पॉइंट को मान लो आप, इस पॉइंट को, इस पॉइंट को मान लो माइनस वन और वन बाय फोर, और इसको अब ऐसे मिला दो, क्योंकि क्वेश्चन करने में मजा आना चाहिए, ठीक है। ऐसे मिला दो, मिल गया भाई। अब देखो ध्यान से देखेंगे, ठीक है, मिल गया क्या, ये पॉइंट हमारा आ गया माइनस वन और वन बाय फोर, और ये पॉइंट आ गया हमारा टू और वन, ठीक है। अब इसको जरा नीचे खिसकाओ तो ये क्या पॉइंट बनेगा, टू और जीरो। भाई इसको भी नीचे खिसकाओ, ये क्या पॉइंट बनेगा, माइनस वन और जीरो। सही बात है। नाम दो जरा इसको, नाम देना भाई ओ ए बी सी डी और ये ई, ई, ठीक है, ये नाम दे दिया। अब उसने बोला है क्वेश्चन के अंदर कि कर्व और लाइन के बीच में जो एरिया आ रहा है ये वाला, ये निकालो। लेकिन भाई हमने जब ये मिलाया तो ये वाला एरिया बिना फालतू में यहाँ पे मजे लेने आ गया, तो ये एरिया तो हमें चाहिए नहीं। तो हम क्या करेंगे, अब हम यहां पर एक स्ट्रिप खींचेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक स्ट्रिप खींचेंगे। जैसे ही आप एक स्ट्रिप खींचोगे बच्चों, ये आपने एक स्ट्रिप खींच दी, खींच दी स्ट्रिप। जैसे स्ट्रिप खींचोगे तो आपके नजर में यह दिखेगा कि सबसे पहले इसने लाइन को टच किया, फिर इसने कर्व को टच किया। ध्यान से देख लो एक एक बच्चा, मैंने इसीलिए इसको डार्क कर दिया है कि पहले इसने लाइन को टच किया फिर इसने कर्व को टच किया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब दो फिगर को हमारी स्ट्रिप टच करेगी तो जिसको पहले टच करेगी उसे आगे, और जिसे पीछे, जिसे बाद में टच करेगी उसे पीछे, और दोनों को क्या निकालना होगा, डिफरेंस निकालना होगा। दोनों का क्या निकालना होगा, डिफरेंस। तो यानी पहले वाले में से सेकंड वाले को माइनस कर दो तो बात खत्म। यानी लाइन की इक्वेशन में से पैराबोला की इक्वेशन माइनस करोगे तो आपको आंसर निकलता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो बस मेरे भाई बात खत्म हो जाती है यहीं। तो निकालिए एरिया, एरिया निकालना है हमें किसका, O B C D O का, O B C D O का। और निकलेगा कैसे, निकलेगा area O A B C D, O A B C D E O minus area, area minus करेंगे ओ ओ ए बी और वापस डी और फिर वापस क्या है ई ओ। तो देखो ना कैसे गए, O A B D ई ओ, यानी कि इधर वाला एरिया हमने माइनस कर दिया, ठीक है, क्योंकि सी लेते तो ये पूरा आता, लेकिन इसने डी लिया है तो डी लिया तो इसका मतलब ये इधर आ गया, और फिर क्या हुआ ई, तो इस तरीके से एरिया है भाई, ठीक है। अब क्या करेंगे, जब भाई हम लेंगे लिमिट तो क्या करेंगे, पहले इसने किसको टच किया, लाइन को, तो लाइन को टच किया, लेकिन लिमिट कहां से कहां तक चलेगी, माइनस एक से लेके दो तक, माइनस एक से लेके दो तक। हाँ भाई, पहले किसको टच किया, लाइन को, और लाइन का वाई कौन है, वाई टू माइनस, फिर किसको टच किया, पैराबोला को, और पैराबोला का क्या है, वाई वन। क्यों ले रहे हैं वाई की वैल्यू, क्योंकि कौन सा स्ट्रिप है, वर्टिकल, और रिस्पेक्ट किसकी होगी, एक्स की। बात खत्म। माइनस एक से दो वाई टू, भाई लाइन में से वाई निकाल लो, लाइन में से वाई निकालोगे तो क्या बनेगा, एक्स प्लस टू अपॉन में फोर बराबर वाई, तो कितना बन गया, एक्स प्लस टू अपॉन में फोर। भाई यहां से वाई की वैल्यू निकाल लो तो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन में फोर बराबर वाई, तो एक्स स्क्वायर अपॉन में फोर और ये डी एक्स। भाई वन बाय फोर दोनों में से बाहर आ गया, माइनस एक बटा दो x plus two minus x square d x, करो integration, x square upon two plus two x minus x cube upon में थ्री और माइनस वन से लेके टू तक। पुट करो, टू पुट करोगे टू का स्क्वायर टू, टू पुट करोगे टू, टू पुट करोगे थ्री, ठीक है, ये आ गया इसमें, और ये माइनस, अब माइनस का वन पुट करो, माइनस वन का square two, two minus one, minus one का cube upon three, one by four, दो के स्क्वायर से एक गया दो, प्लस दो दूनी चार, माइनस दो का क्यूब आठ बटा तीन, माइनस एक का स्क्वायर दो, ठीक है, और माइनस का दो, माइनस और ये माइनस का एक बटा भाई क्या हो जाएगा तीन, क्योंकि माइनस का क्यूब माइनस ही होता है बच्चों, एक बटा दो, तो ये आ गया छह माइनस आठ बटा तीन माइनस, हाँ भाई, तो एक बटा दो माइनस दो, और ये माइनस माइनस प्लस का एक बटा तीन, सॉल्व करो इसको, एक बटा दो सॉल्व करेंगे, छह तिया अठारह माइनस आठ बटा तीन माइनस, हाँ भाई इसके नीचे कुछ नहीं तो एलसीएम सिक्स कटेगा ती, तीन कटेगा छह दूनी बारह कटेगा दो, हम्म तो कितना आएगा वन बाय टू, अठारह में से आठ गया दस बटा तीन माइनस, हाँ भाई तीन और दो, तीन और दो कितना हो गया पांच, पांच में बारह गया माइनस का सात बटा छह, ठीक है, तो एक बटा दो दस बटा तीन माइनस माइनस प्लस सात बटा छह, एक बटा दो छह एलसीएम कटेगा दो बीस छह सात, एक बटा दो बीस और सात सत्ताईस बटा छह कट जाएगा तीन से, तो नौ बटा दो, और आंसर कितना आएगा नौ बटा चार स्क्वायर यूनिट्स। ये इसका क्या हो गया बच्चों, आंसर हो गया। ये किसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो इस तरीके से बच्चों आपको ये क्वेश्चंस करने हैं, समझ में आई बात। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन करना है, और आप लोगों को अब घर से, आप लोगों को अब घर से ठीक है, आप लोगों को घर से क्वेश्चन नंबर 11 करके लेकर आना है और मिसलेनियस के अंदर से, मिसलेनियस के अंदर से, मिसलेनियस के अंदर से क्वेश्चन नंबर सेकंड करना है, थर्ड करना है, सेवंथ करना है, टेंथ करना है, बस इतने क्वेश्चन आपको घर से करके लेकर आने हैं, ठीक है। चलो तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलो बाय।